तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो भाई अगर आप भी Instagram से परेशान हो चुके हैं, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम आपका Instagram पर जा रहा है, मतलब वहां पर खर्च हो रहा है। अगर आपने एक बार Instagram खोल लिया तो पता नहीं कब में आपने 1 घंटा चला लिया, कब आपने 2 घंटे यूज़ कर लिया, आप जो है Instagram पर अपना बहुत ज़्यादा टाइम Instagram पर वेस्ट कर रहे हैं। तो अब आप चाह रहे हैं कि मैं अपने Instagram को टेम्परेरीली जो है डीएक्टिवेट कर दूँ, मतलब अभी मेरे एग्जाम आ रहे हैं या मेरा ब्रेकअप हो गया है या मैं Instagram को अभी चलाना नहीं चाहता या मैं उससे जो है बोर हो चुका हूँ, बहुत ज़्यादा मुझे परेशानी हो रही है Instagram से, तो मैं उसको अब 1-2 महीने के लिए, 1 साल के लिए, 10 दिन के लिए, 15 दिन के लिए उसको डीएक्टिवेट करना चाहता हूं। तो आप उसको जो है 10 दिन, 15 दिन, 1 महीने के लिए डीएक्टिवेट कर सकते हैं। अगर कोई सर्च भी करेगा तो उसको भी आपका Instagram अकाउंट नहीं मिलेगा और आपको भी Instagram अकाउंट जब आप उसको रीलॉगिन करेंगे तभी मिलेगा, अदरवाइज आपको नहीं मिलेगा और ना आपकी कोई रील वहां पर आपको किसी को शो होगी। तो देखिए कैसे आप अपने Instagram अकाउंट को जो है टेम्परेरी डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो भाई चलो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो को लाइक करके जाना। तो देखिए यहाँ पर Instagram पर आ जाना है। Instagram पर आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको शो होगा, नीचे आपको प्रोफाइल का आइकन मिलता है, उस पर चले जाना है। वीडियो बहुत छोटी सी है भाई, वीडियो को पूरा वॉच करना। अगर आप बीच में छोड़ दोगे फिर मुझे कमेंट आते हैं कि नहीं ये सेटिंग तो वर्क नहीं कर रही है। वर्क तभी करेगी जब आप वीडियो को पूरा वॉच करोगे। तो देखिए यहाँ पर आने के बाद ऊपर जो टॉप राइट कॉर्नर में 3 लाइन शो होते हैं, तो इन पर आपको चले जाना है। यहाँ पर Instagram ने जो है थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है, वहाँ पर जो है इस तरह से छुपा के ऑप्शन रखा है कि कोई इसको डीएक्टिवेट या डिलीट ना कर सके, क्योंकि कोई भी सोशल मीडिया एप्लीकेशन ये नहीं चाहती कि कोई भी यूज़र उसके प्लेटफॉर्म के छोड़कर जाए। तो हमने वो तरीका खोज लिया है। तो उसके लिए देखिए यहाँ पर आने के बाद, प्रोफाइल पर आने के बाद, 3 लाइन पर आने के बाद आपको अकाउंट सेंटर पर जाना है। अकाउंट सेंटर पर जाने के बाद आपको देखिए यहाँ पर आपको सारे अकाउंट मिल जाएंगे, आपके जितने भी आपके Instagram के और फेसबुक के अकाउंट होंगे या पेज होंगे। तो देखिए यहाँ पर आपके शो हो जाएंगे। 2 मेरे Instagram के अकाउंट है, एक मेरी फेसबुक की प्रोफाइल है। तो यहाँ से बैक चलते हैं। यहाँ से बैक चलने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट सेंटर के अंदर पर्सनल डिटेल का। तो अब आप कहोगे भाई यहाँ से कैसे डीएक्टिवेट होगा, तो यहीं से डीएक्टिवेट होगा। यहाँ पर आपको आपकी मेल आईडी, यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, तो आपको इस पर चले जाना है। जैसे ही इस पर जाओगे तो 2 ऑप्शन मिलेगा, मेमोरलाइजेशन ये हमारे काम का नहीं है, इसे आप छोड़ दो, हमारे काम का ये है डीएक्टिवेशन और डिलीशन। तो उसके लिए हमें एरो पर क्लिक कर देना है। एरो पर क्लिक करने के बाद जिस भी अकाउंट को टेम्परेरी डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो उसी अकाउंट को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर एरो पर क्लिक कर देंगे। देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है भाई डिलीट अकाउंट का, तो हमें डिलीट तो नहीं करना, हमें तो कुछ समय के लिए इस Instagram से ब्रेक लेना है। तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर आना है ऊपर डीएक्टिवेट अकाउंट, ये देखिए deactivate account, deactivating your account is temporarily, ये देखिए टेम्परेरी जो है हमारा अकाउंट डीएक्टिवेट होगा, ये देखिए यहाँ पर लिखा गया। तो इस पर टैप करके यहाँ पर ये बटन जो है यहाँ पर सेलेक्ट करके कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद देखिए फिर से यहाँ से आपको अपने Instagram का पासवर्ड डाल देना है। जैसे ही आप Instagram का पासवर्ड डालोगे तो उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना। अगर आपको Instagram का पासवर्ड नहीं पता तो एक वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको जाकर देखना, आपको आपके Instagram का पासवर्ड मिल जाएगा। छोटी सी वीडियो है, या आई बटन में लिंक लगा दूंगा, वहाँ से आप चेक कर लेना। यहाँ पर मैं कोई भी पासवर्ड डाल देता हूँ अभी के लिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक पासवर्ड एंटर कर दिया, वो मेरा गलत पासवर्ड है, मुझे पता है, क्योंकि मुझे जो है अकाउंट टेम्परेरीली डीएक्टिवेट नहीं करना, मैंने खाली आपको दिखाया। तो यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है, यही लास्ट स्टेप है। पासवर्ड डाल के आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपका Instagram अकाउंट यहाँ पर टेम्परेरी डीएक्टिवेट हो जाएगा। 15 दिन, 20 दिन, जितने दिन के लिए आप चाहते हैं उसको रख सकते हैं। जब भी आप उसको रीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो वहाँ पर आप अपना जो है Instagram का यूज़र आईडी डालना और पासवर्ड डालना, तो आपका अकाउंट वहाँ पर रीलॉगिन या रीएक्टिवेट हो जाएगा। तो यही तरीका था भाई, छोटी सी सेटिंग थी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, सेटिंग अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो को लाइक करके जाना।